हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 263 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछला वीडियो आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrpC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrpC की धारा 263, ये कहती है संक्षिप्त विचारण की प्रक्रिया, यानी कि संक्षिप्त विचारण की प्रक्रिया किस प्रकार की होगी, क्या-क्या उसमें लिखा जाएगा, जो है पार्टी के नाम लिखे जाएंगे, परिवादी के नाम लिखे जाएंगे, अभियोगी के नाम लिखे जाएंगे, अपराध कौन सा गठित किया गया है, कितने रुपए तक का अपराध है, ये सारी बातें उसमें लिखी जाएंगी। तो किस प्रकार से लिखी जाएंगी और क्या-क्या लिखा जाएगा ये CrpC की धारा 263 में बताया गया है। किस प्रकार से, तो संक्षिप्त विचारणों में अभिलेख, संक्षिप्त विचारित प्रत्येक मामले में मजिस्ट्रेट ऐसे प्रारूप में जैसा राज्य सरकार निर्दिष्ट करे निम्नलिखित विशिष्टियां प्रविष्ट करेगा। यानी कि इस तरह से देखें तो शुद्ध देसी लैंग्वेज में समझे ना थोड़ा सा, तो इसमें ये लिखा हुआ है कि राज्य सरकार एक ऐसा प्रारूप बताएगी, एक फॉर्म बताएगी, उस फॉर्म के अनुसार पूरी चीजें उसमें भरी जाएंगी। क्या-क्या भरा जाएगा, यहाँ पर यह भी लिख दिया गया कि मामले का क्रम संख्याक, यानी कि जो केस नंबर होगा वो लिखा जाएगा, पहली बात तो। दूसरी बात क्या है, अपराध किए जाने की तारीख लिखी जाएगी। तीसरी चीज क्या लिखा जाएगा, रिपोर्ट या परिवाद की तारीख लिखी जाएगी, भैया रिपोर्ट कब हुई है या परिवाद कब दाखिल किया गया है। और क्या लिखा जाएगा, और लिखा जाएगा परिवादी का नाम, यानी कि शिकायत करता है उसका नाम लिखा जाएगा। इसके अलावा में लिखा जाएगा अभियुक्त का नाम, यानी कि आरोपी व्यक्ति का नाम, यानी कि जिस व्यक्ति पर आप आरोप लगाए गए हैं उस व्यक्ति का नाम लिखा जाएगा, उसके माता पिता का नाम लिखा जाएगा और उसका निवास स्थान लिखा जाएगा कि वो कहाँ रहता है, ये चीज लिखी जाएगी। इसके अलावा में क्या लिखा जाएगा, इसके अलावा में लिखा जाएगा वह अपराध जिसका परिवाद किया गया है या जिसकी शिकायत की गई है और वह अपराध साबित हुआ है और धारा 260 की उपधारा 2, 3, 4, उपधारा 1 के खंड 2, 3, 4 के अंतर्गत जो कितनी राशि है उसमें, कि मतलब उसके अधीन आने वाले मामलों में उस संपत्ति का मूल्य जिसके बारे में अपराध किया गया है। जो हमने बताया था ना CrpC की धारा 260 में अपन ने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि 2000 रुपए तक की यदि संपत्ति है जो चुराई गई संपत्ति है और जिसका मूल्य 2000 रुपए तक का है, उस मामले में संक्षिप्त विचारण किया जा सकता है। तो वहां पर यह देखा जाएगा कि अपराध जो किया जा रहा है वह अपराध 2000 रुपए तक का है या नहीं है, इसलिए उसमें यह लिखा जाएगा क्या कि संपत्ति का मूल्य कौन सा, CrpC की धारा 60 के पॉइंट नंबर 1 के उपखंड 2, 3, 4 के अंतर्गत यदि कोई मामला है तो उसमें जो मामले की रकम है वो लिखी जाएगी।
इसके अलावा में क्या लिखा जाएगा? इसके अलावा में लिखा जाएगा अभियुक्त की का अभिवाक या उसकी परीक्षा, यानी कि अभियुक्त ने जो कथन किए हैं, आरोपी व्यक्ति ने जो बात बताई है वो लिखी जाएगी, और आरोपी व्यक्ति की यदि परीक्षा की गई है, आरोपी व्यक्ति का यदि कोई साक्ष्य लिया गया है तो वो लिखा जाएगा। इसके अलावा में क्या लिखा जाएगा? इसके अलावा में लिखा जाएगा निष्कर्ष। निष्कर्ष के अलावा में लिखा जाएगा दंडादेश या अंतिम आदेश, जो भी आदेश दिया गया है वो आदेश। संक्षिप्त विवरण में सब चीज लिखी जाएगी। और क्या, कार्यवाही समाप्त होने की तारीख। इतनी चीजें जो है CrpC की धारा 263 के अंतर्गत संक्षिप्त विचारण में लिखी जाएंगी। यानी कार्रवाई जब चालू हुई थी वो तारीख लिखी जाएगी, और कार्रवाई जो आखिरी हो गई अंतिम तारीख जो है वो लिखी जाएगी, कार्रवाई कब समाप्त की गई वो लिखा जाएगा, निष्कर्ष लिखा जाएगा, है ना। सभी चीज़ अपन ने पढ़ ली कि क्या क्या लिखा जाएगा, परिवादी का नाम, आरोपी का नाम, अपराध जो किया गया है वो लिखा जाएगा, अभियुक्त ने कोई कथन किए गए हैं वो लिखा जाएगा, निष्कर्ष लिखा जाएगा, सभी चीज़ें लिखी जाएंगी। और ये सब कैसे लिखी जाएगी? वैसे ही लिखी जाएगी जो राज्य सरकार एक प्रारूप तैयार करेगी, एक फॉर्म तैयार करेगी, उस फॉर्म के अंतर्गत ये सारी चीज़ें उसमें लिख दी जाएगी। तो आज हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 263 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ पर आपको CrpC का अगला वीडियो भी मिलेगा। साथ में ही CrpC, आईपीसी और भारतीय संविधान के संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।